ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम जो नया आईपीओ आने वाला है उसके बारे में बात करने वाले, उसकी डिटेल जानेंगे कि कैसा ये आईपीओ होगा, कैसे इसके फाइनेंशियल होंगे और कैसे इसकी कंपनी होगी और कब यह आने वाला है। तो और बाद में लास्ट में हम एक डिसीजन लेंगे कि आपको इसको अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिएगा, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अभी हम आ चुके हैं जो Rossari biotech का आईपीओ आने वाला है उसकी डिटेल के ऊपर। तो पहले हम इसकी डिटेल देख लेते, सो हमें आइडिया आया कि ये कंपनी किस सेक्टर में है, क्या ये काम करती है। तो पहला क्या कि ये कंपनी क्या करती है, टेक्सटाइल के रिलेटेड जो केमिकल होते हैं, स्पेशल केमिकल, इसका ये मैन्युफैक्चर करता है। बाद में क्या कि ये कंपनी 18 कंट्री में ऑपरेट कर रही है, इसमें हमारा इंडिया भी आ जाता है, बांग्लादेश भी आ जाता है और दूसरी अदर 16 कंट्री और है इसमें। और बाद में क्या है कि ये कंपनी का जो मेन बिजनेस है वो क्या है कि टेक्सटाइल रिलेटेड केमिकल बनाना, लेकिन उसके और बिजनेस है उसमें है एनिमल के हेल्थ एंड न्यूट्रिशन के प्रोडक्ट बनाना, बाद में है home personal care and performance chemical बनाना। ये था नॉर्मली कंपनी के बारे में नॉर्मल जानकारी, आपको पता होना चाहिए कंपनी क्या कर रही है, मतलब कंपनी का क्या बिजनेस है। अभी हम इस कंपनी की स्ट्रेंथ जान लेते हैं। तो ये कंपनी की पहली स्ट्रेंथ है कि ये कंपनी के पास डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो है, मतलब कि इसके पास एक ही प्रोडक्ट नहीं है, इसके पास क्या है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोडक्ट है जो मार्केट में ये सेल कर सकता है। इसके बाद है कि ये इंडिया में well known textile special chemical बनाता है, तो ये इसकी दो स्ट्रेंथ हो गई। कंपनी के बारे में आपको नॉर्मल आइडिया लग गया। अभी हम इसके आईपीओ की डिटेल जान लेते हैं। अभी हम इस कंपनी के आईपीओ की डिटेल जानते हैं। तो पहला है कि ये कब आने वाला है, तो ये आईपीओ का आपका 13 जुलाई से लेकर 15 जुलाई तक रहेगा, इसके बीच में आपको अप्लाई करना है। इसके बाद इसका इश्यू साइज कितना है, तो 496.49 करोड़ इसका इश्यू साइज है। बाद में फेस वैल्यू तो टू रुपीज़ पर इक्विटी शेयर इसकी फेस वैल्यू है। उसके बाद है आईपीओ का प्राइस क्या होगा, तो ये आईपीओ आपको 423 से लेके 425 तक रहेगा, मतलब ये दो प्राइस के बीच में आप अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद है मार्केट लोट, मतलब मिनिमम आपको कितनी क्वांटिटी खरीदनी है, तो 35 शेयर आपको खरीदना है, मतलब मिनिमम आप 35 खरीद सकते हो। अगर उससे ज़्यादा खरीदना है तो बाद में 70, मतलब 35 के मल्टीप्लाई में आप बाय कर सकते हो। इसके बाद लिस्टिंग कहाँ होगा, एनएससी बीएसई दोनों पे ये लिस्ट होगा। इसका पी क्या है, तो ये कंपनी का पी है 33.81। अभी इसके बाद इसका मार्केट कैप है, हाल फिलहाल के हिसाब से इसका मार्केट कैप है 2207 करोड़। अभी ये आईपीओ के बारे में हमें एक नॉर्मल जानकारी मिल गई है, तो अभी हम देख लेते हैं कि ये आईपीओ आपका कब ओपन होगा, कब क्लोज होगा, कब आपके डीमेट अकाउंट में आएगा और बाद में कब ये लिस्ट होगा। तो अभी हम इसमें देखते तो आईपीओ ओपन होगा 13 जुलाई को, बाद में ये क्लोज कब होगा, तो 15 जुलाई को ये क्लोज हो जाएगा। बाद में अलॉटमेंट डेट कौन सी होगी, तो अलॉटमेंट डेट 20 होगी, 20 जुलाई। उसके बाद आपको रिफंड कब मिल जाएगा, मतलब आपको अगर लगा है तो आपको ये शेयर मिल जाएगा, अगर नहीं मिला तो आपको जो पैसे दिए थे वो रिफंड कब मिलेगा, तो वो रिफंड मिलेगा 21 जुलाई को। उसके बाद हम देखते हैं कि इसमें आपके जो शेयर है वो आपके डीमेट अकाउंट में कब आएंगे, तो 22 जुलाई को ये आपके डीमेट अकाउंट में आ जाएंगे। बाद में ये शेयर लिस्ट कब होगा एक्सचेंज पे, तो 23 जुलाई को ये लिस्ट हो जाएगा। तो ये थे नॉर्मल आईपीओ की डिटेल जो Rossari biotech का आईपीओ आने वाला है। अभी हम इसके थोड़े फाइनेंशियल देख लेते, सो हमें आइडिया है कि ये कंपनी एक्चुअली में कितना प्रॉफिट कमा रही है, कितना लॉस कर रही है, क्या इसके रेवेन्यू है, वो सब। तो अभी हम आ चुके हैं इस कंपनी के फाइनेंशियल के ऊपर। तो हम पिछले 4 साल का डेटा इधर देखने वाले हैं। तो पहले हम देख लेते हैं टोटल एसेट। तो टोटल एसेट आप देख रहे हो तो ईयर टू ईयर इंक्रीज हो रहा है, मतलब 2017 से 18 में इंक्रीज हुआ, 18 से 19 में और 19 से 20 में। तो ये कोई भी कंपनी के लिए अगर टोटल एसेट इंक्रीज होता है तो वो उसके लिए अच्छी बात होती है। तो टोटल एसेट इंक्रीज हो रहा है तो ये कंपनी के लिए अच्छी बात है। इसके बाद हम टोटल रेवेन्यू देखेंगे तो रेवेन्यू भी देख रहे हो आप, तो 2017 से 18 में इंक्रीज हुआ, 18 से 19 में इंक्रीज हुआ और 19 से 20 में इंक्रीज हुआ। तो ये भी कोई भी कंपनी के लिए अच्छी बात होती है कि इसके रेवेन्यू भी इंक्रीज हो रहे हैं। इसके बाद हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखते हैं, मतलब नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट आप देख रहे हो 2017 में था 142, इससे इंक्रीज हुआ 2018 में, इससे इंक्रीज हुआ 2019 में और इससे इंक्रीज हुआ 2020 में। मतलब कोई भी कंपनी हो क्या है कि ईयर टू ईयर पिछले 4 साल का आप देख रहे हो इसके फाइनेंशियल, तो इसमें क्या है कि एक आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो ये कोई भी कंपनी हो उसके लिए एक अच्छी बात होती है। हालांकि हमने इसमें सेल्स नहीं देखे, लेकिन अगर हम टोटल रेवेन्यू देखें, एसेट देखें, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देखें, तो वहाँ से हमें एक आइडिया मिल जाता है कि इस कंपनी का सेल्स भी ईयर टू ईयर इंक्रीज हुआ होगा। तो ये था एक नॉर्मल सी डिटेल जहाँ से आपको आइडिया मिल सकता है कि ये आईपीओ आपको फिलअप करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो मेरे हिसाब से 80% आप फिलअप कर सकते हो, लेकिन वो भी क्या है कि देखो कि वो कंपनी का सब्सक्रिप्शन लास्ट डे पे क्या हो रहा है, समझ गए। मतलब कि वहाँ अगर कोई सब्सक्रिप्शन ही है नहीं, कोई इसे लेने वाला ही नहीं है, तो इसकी प्राइस भी इतनी ज़्यादा होगी नहीं, मतलब ओपनिंग डे पे इसकी प्राइस ही नहीं होगी, हो सकता है ये माइनस में ओपन हो। सो इसीलिए हम लास्ट डे पे सब्सक्रिप्शन देखेंगे और एक अच्छा खासा हमें सब्सक्रिप्शन वहाँ मिल गया तब हम इसको अप्लाई करने वाले हैं। तो सिंपल सी बात है, मैं इस आईपीओ को अप्लाई करने जा सकता हूँ, लेकिन कब, जब मेरे को एक अच्छा सब्सक्रिप्शन मिले तब। सो इसीलिए हम देखते हैं लास्ट डे के क्या इसके सब्सक्रिप्शन है। अगर क्या है कि जो बड़े इन्वेस्टर है, F I S, D I S, अगर इसका ओवर सब्सक्रिप्शन होगा तो हम भी इसमें सब्सक्राइब करेंगे। तो ये था नॉर्मल सी डिटेल जो हमारा Rossari IPO आने वाला है उसके ऊपर। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज़ यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय, जय हिंद।